मेरे चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.
Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हो आप? और आज का वीडियो ना मैं मॉर्निंग से स्टार्ट कर रही हूँ। <laughs> तो अभी मॉर्निंग के बजे है शायद से नौ बज चुके होंगे, एग्जैक्टली मैंने देखा नहीं। तो बस मैं मॉर्निंग में अपना सारा कुछ काम कर रही थी और हमें ना आज तंदूरी जो ये होता है ना तंदूरी चिकन, वो पकाना था लंच में। तो बस आ, हमने कल से प्लान करके रखा था कि हम तंदूरी चिकन बनाएंगे बनाएंगे, बट हमारा सारा प्लान है ना चौपट हो गया। तो यहाँ पर मैं ये बर्तन जो रात के पड़े हुए थे ना इनको सेट कर रही थी। तो आज मैं आप लोगों को मेरा मॉर्निंग <laughs> और इवनिंग दोनों रूटीन शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि मॉर्निंग में मेरा मूड नहीं हुआ शूट करने का और मैं मॉर्निंग से बड़ी उत्साह में थी कि मैं आज बहुत अच्छे से ब्लॉग शूट करूँगी, बट ना मेरा सारा मूड जो है मेरे हबी ने ख़त्म कर दिया, क्योंकि मॉर्निंग में हमें मतलब लंच में हमें बनाना था chicken tandoori और उन्होंने नहीं लाए तो मेरा मूड ऑफ हो चुका था इस वजह से। तो यहाँ पर आप देखिए मैं ना चाय बना रही हूँ हमारे लिए। तो मॉर्निंग में मुझे चाय लगती ही लगती है। तो बस यहाँ पर खुशी जो है ब्रश करने के लिए चली गई थी और मुझे ना जो किचन है ना वो गंदा बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, तो मैं ना तुरंत ही उसे साफ़ कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने अभी पानी वगैरह भरा ना मटका वगैरह, तो थोड़ा सा मतलब मेसी हो चुका था, तो मैंने उसे तुरंत ही अच्छे से वॉश कर लिया, अच्छे से धो लिया। तो यहाँ पर मैं चाय रख रही हूँ, आप देख रहे हो, और बिल्कुल थोड़ी सी चाय रखते हैं हम, मेरे हबी और मैं एक एक कप लेते हैं और मेरे जो बच्चे हैं ना एक कप में से हाफ हाफ लेते हैं। तो उनको ना जब तक बिस्किट हो ना डिप करने के लिए तब तक ही चाय चाहिए, उसके बाद वो चाय तो बिल्कुल नहीं पीते हैं। तो यहाँ पर मैं कद्दूकस करके ये जो अदरक है उसे डाल रही थी, आप देख ही सकते हो। और मॉर्निंग का टाइम है, मैंने आज हेयर वॉश करे हैं और आज संडे है तो संडे के दिन मैं हेयर वॉश करती ही करती हूँ। और मैंने आज ब्लू कलर की साड़ी वेयर करी है, आप ज़रूर से बताना कि कैसी लग रही है। वैसे मेरे बहुत से सब्सक्राइबर ऐसे हैं जिनको मेरी ये साड़ी बहुत पसंद है और मुझे ना बहुत तेज़ वाली सर्दी जुकाम हो चुकी है, तो <laughs> आप देख सकते हो मैं यहाँ पर ना बहुत ज़ोर ज़ोर से छींक रही थी। तो यहाँ पर आप देखिए ये जो दूध है ना उसका मैं मलाई निकाल रही थी। तो ये सात आठ दिन में ना बहुत सारे मलाई जम चुक मतलब जमा हो जाती है, उसके बाद मैं ना घी बना लेती हूँ। तो ये देखिए ये आठ दिन से ऊपर नहीं होगी, तो आठ दिन हुए हैं बस। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा दूध डाल दिया है और आप प्लीज़ माइंड कीजिएगा कि मैंने इसके अंदर चाय के अंदर चम्मच डाल दिया, तो मुझे ना छोटा वाला चम्मच नहीं मिल रहा था तो मैंने बड़ा वाला स्पून ही डाल दिया, उसमें कोई नहीं चलता है भाई इतना उतना तो। <laughs> तो यहाँ पर हमारी जो रियल लाइफ है वही दिखाते हैं ना, तो रियल ही दिखाना चाहिए सारा कुछ रियलिटी। तो चाय देखिए कैसी मस्त उबल चुकी है ना, और ऐसे ऊपर आने वाली जो चाय है ना मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो चलिए चाय बिस्किट खा लीजिए। तो मैं खा रही हूँ बिस्किट जो कि है मोनेको, मोनेको नहीं सॉरी क्रैक जैक। तो क्रैक जैक बिस्किट मुझे अच्छा लगता है चाय के अंदर। और खुशी जो है पतंजलि जो बिस्किट आती है पार्ले जी का पतंजलि, तो वही वाली खुशी जो है वो खा रही है। मुझे चाय में मीठा पसंद नहीं है तो मैं ये वाला बिस्किट खा लेती हूँ कभी कभार। हम्म। आइए आप लोग भी। उसके बाद मैं यहाँ पर आ गई थी हेयर कॉम करने के लिए और हेयर कॉम कर लूँगी क्योंकि मैंने हेयर वॉश करने के बाद हेयर कॉम नहीं करा था। आगे का वीडियो आप म्यूजिक के साथ एंजॉय कीजिए क्योंकि मेरा वॉइस निकल नहीं रहा है यार, <laughs> बहुत तेज़ वाली सर्दी हो चुकी है मुझे।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat.
तो मैंने ना डायरेक्ट मतलब मॉर्निंग से वीडियो स्टॉप करने के बाद इवनिंग से ही स्टार्ट किया है। तो यहाँ पर मैं ना ये चिकन जो लाए हैं मेरे हबी ने, अच्छे से इसे क्लीन कर लिया है और बस इसमें अभी मैं लेमन वगैरह लगा के और मतलब मैरिनेट करने वाली हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने बहुत सारा लेमन लगाया है, लेमन का जूस। तो मैंने दो लेमन निकाले थे और दोनों के दोनों मैंने ना इस पर अच्छे से ये कर दिए हैं, मतलब उसका जो जूस होता है ना पूरा के पूरा निकाल के डाल दिया है। और चिकन को हमें ना मेरे जो मैरिनेट करते हैं ना वो करना, उसका जो प्रोसीजर है ना वो मतलब मेन होता है इसमें। तो ये देखिए यहाँ पर ये जो बीजे थे ना लेमन की, वो मैं निकाल निकाल लेती हूँ और उसके बाद मैं हैंड वॉश करूँगी पहले, मुझे अच्छा नहीं लगता ऐसे। तो ये देखिए यहाँ पर है नमक, तो नमक मैं पहले इसमें भी डालूँगी और मसाले डालूँगी ना तब भी डालूँगी थोड़ा सा। तो यहाँ पर हम मैरिनेट कर रहे हैं। उसके बाद ये है अदरक लहसुन और जो हमारा हरा धनिया है ना उसका पेस्ट मैंने बना लिया था। तो ये देखिए सारा कुछ हमें डाल लेना है। और यहाँ पर ना मुझे जो छुरी होती है हमारी जो नाइफ़ होती है ना उसका कट लग गया था बहुत तेज़ वाला, तो बहुत गहरा वाला। तो मैंने ना हाथ से मुझे ये अभी मैश करना होगा। तो यहाँ पर मैंने, मेरे पास अभी बैंडेज पट्टी तो थी नहीं, तो बस जुगाड़ लगा लिया। तो ये देखिए ये है सारे मसाले। तो गरम मसाला है, लाल मिर्च पाउडर है, नमक, धनिया पाउडर और ये थोड़ा सा दही और ये थोड़ा सा चाट मसाला वगैरह और ये है रेड चिली और सोया सॉस और ग्रीन चिली सॉस। तो बस ये सारे मसाले डाल दिए और इसको ना अच्छे से मैश कर लेना है हाथ से। और हाथ से मैश करना था इस वजह से मैंने ना वो टेप पट्टी लगा ली है क्योंकि हाथ में बड़ा सा कट लग चुका था इस वजह से। तो अभी तो मेरे घर में बैंडेज पट्टी नहीं थी अवेलेबल और मुझे ये मैरिनेट भी करना था इस वजह से। तो अभी मैं इसे रख दूँगी, एक घंटे के लिए हमें रखना है और इसे फ्रीजर में या तो फिर फ्रिज में रख दो, रूम टेम्परेचर पे नहीं रखना है हमें, ऐसे मतलब फ्रिज में रखना है। तो ये देखिए मैं ना इसे अच्छे से ये करके मतलब कि मिला के और रख दूँगी। और आज खुशी की बड़ी फरमाइश थी कि मम्मा आज आप चूल्हा जला रहे हो तो चूल्हे पर खिचड़ी बनाओ मेरे लिए। तो मैंने सोचा चलो कोई नहीं कर लेते हैं, क्योंकि हमें तो जो हमारा चिकन जो हम चिकन रोस्ट करेंगे मतलब कि चिकन जो तंदूर करेंगे ना वो तो हमें अंगार पर ही करना है, तो उसके लिए तो हमें जाल लगाना ही होगा। तो मैंने पहले खुशी के लिए खिचड़ी डाल दी थी और खुशी क्या हम सब भी खाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने ना सारा जो मसाले होते हैं मतलब राई, जीरा, करी लीव्स, मूंगफली और प्याज, टमाटर, आलू वगैरह जो मसाले मैंने काट के रखे थे सब कुछ डाल दिए हैं। और उसके बाद लाल मिर्च पाउडर, धना पाउडर, गरम मसाला, थोड़ी सी हल्दी, नमक वगैरह, वो जो मसाले हैं वो भी मैंने ऐड कर दिए हैं। और मुझे ना बड़ी तेज़ वाली इसकी जो आस होती है ना, मतलब इसका जो जाला है वो मेरे मतलब मुझ पे आ रहा था, तो मैं यहाँ से वहाँ घूम रही थी। तो हमने गैलरी में चूल्हा जलाया है, आज देख सकते हो। चावल मैंने धो के डाल दिए हैं इसके अंदर और बस पाँच मिनट में बन गई थी हमारी खिचड़ी। तो और चूल्हे पर की खिचड़ी ना बहुत टेस्टी लगती है। और मेरे घर में अभी बाकी का काम तो पूरा नहीं हुआ है, इस वजह से चूल्हा मैंने नहीं सेट करा है। मैं मेरा जो गैलरी का काम है ना पूरा हो जाएगा तो मैं एक जगह पे चूल्हा भी, चूल्हे की जो मांडनी बोलते हैं ना, वो भी मैं कर लूँगी। तो बस यहाँ पर हमारी खिचड़ी बस दस मिनट के लिए छोड़ दो तो अपने आप से बन जाएगी। अभी मैं ये फ्रिज में से निकाल के ले जा रही हूँ मेरे हबी के पास, क्योंकि ये सारा कुछ प्रोसीजर ना अभी वही करने वाले हैं। खिचड़ी और पापड़ हमने भून लिए हैं अच्छे से। तो यहाँ पर हमने जुगाड़ लगा के ये जो राज की साइकिल का जो रिंग पड़ा हुआ था उसमें हमने तार वगैरह लगा लिए हैं, एल्यूमिनियम के तार फिट करे हैं, क्योंकि हमारे पास जाली नहीं थी ना इस वजह से। और ये जो हमारा ये है पीसेस वो भी बड़ा था इस वजह से। तो ये देखिए हमने पूरी की पूरी जो मुर्गी है ना वो पूरी रोस्ट करी थी, तो तंदूर की थी इस वजह से। तो यहाँ पर रख दिया है, मसाला वगैरह अच्छे से मैश हो चुका है उसके अंदर। और मेरे हबी ने ना ये सारा कुछ तार वगैरह जो है ना अच्छे से दोपहर में क्लीन करा था, पूरा का पूरा क्लीन करके। और ये देखिए नीचे से अच्छे से इसे सेक मिल रहा है, अच्छे से मतलब भुने जा रहा है ये। और इसे ना उल्टा पलटा करना होता है और ऑयल भी लगाना होता है। तो ये सब कुछ ना मेरे हबी ने करा था। और ये फरमाइश थी मेरी, क्योंकि मैंने ना बहुत दिनों से मुझे खाना था chicken roast means chicken tandoori, तो मैंने बहुत दिनों से नहीं खाया था। तो मैं बहुत ज़्यादा परेशान कर रही थी मेरे हबी को, और आखिरकार उनको मेरी जो मेरी फरमाइश है उनको माननी ही पड़ी। तो बस यहाँ पर हमारा जो chickentandoori है ना वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुका है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना।
तो आज मेरी फरमाइश पे मेरे हबी ने मेरे लिए बनाई है chickentandoori. आप देख सकते हो, वाओ यम्मी, मुझे ना बहुत अच्छी लगती है chickentandoori. तो हमने आज इसे ना चूल्हे में पका के बनाया है मेरे हबी ने। तो चलो इसे ट्राई करते हैं, जल्दी से खाते हैं और बताते हैं कि कैसी बनी है। चलिए चलिए जल्दी से, मेरे मुंह में ना ज़्यादा पानी आ रहा है, मुझसे बोला भी नहीं जा रहा है यार, बहुत यम्मी यम्मी लग रहा है। चलो चलो जल्दी से ट्राई करते हैं, चलो। तो यहाँ पर मैंने सर्व कर लिया है, ये देखिए चिकन और ये पापड़, खिचड़ी और प्याज और लेमन। चलिए अभी टेस्ट करते हैं।
यम्मी।
छी गंदा जिसका मुझे था इंतजार।
तो आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा और ये जो chickentandoori है मेरे हबी ने मेरे फरमाइश पर बनाई है। So thank you so much मेरे हबी को भी और आप सभी को भी इतना प्यार देने के लिए, मेरे वीडियोस पे इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स करने के लिए। करूँगी कि आप अच्छे अच्छे कमेंट्स करोगे। तो चलिए फिर मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, न्यू हो तो सब्सक्राइब करना। बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।